Hello Everyone, स्वागत है आपका इस वीडियो में। मेरा नाम आकाश और आप देख रहे हैं Best Way To Trade. और हम बात करेंगे Shree renuka sugars limited के बारे में। स्टॉक आज ही 20% का रिटर्न दिया है, बड़ा जंप दिखाया है। यहाँ पे आपको स्टॉक के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है कि कैसा उसका फंडामेंटल चल रहा है, और भी बहुत सारे पॉइंट हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। और फाइनली हम लोग टेक्निकल चार्ट पे जो है बहुत सारे पॉइंट पे बात करेंगे, कौन से पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो बने रहे वीडियो में अंत तक। उससे पहले चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और समझते हैं Shree renuka sugars लिमिटेड के बारे में। तो लीजिए, हम लोग स्टॉक के फंडामेंटल में फंडामेंटल में आपके सामने कुछ बेसिक पॉइंट ताकि आप स्टॉक को इंडेप्थ समझ पाएँ, कंपनी को इंडेप्थ समझ पाएँ। अगर आप कंपनी को समझेंगे, कंपनी के बारे में समझेंगे तो आप कंपनी को ज़्यादा दिन तक होल्ड कर सकते हैं, अच्छा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। चलिए बात करते हैं कंपनी के बारे में। कंपनी का पूरा नाम है Shree renuka sugars लिमिटेड। एक स्मॉल कैप कंपनी है, कामकाज शुगर्स में काम करती है। यहाँ पे इंटीरियर लिखा हुआ है, वीडियो को पॉज कर सकते हैं। स्टॉक कौन कौन से सेगमेंट में काम करती है। बात करेंगे मार्केट कैपिटल का, तो मार्केट कैपिटल है 8780 करोड़ इसका मार्केट कैपिटल है। और वन ईयर का रिटर्न देखेंगे तो वन ईयर का रिटर्न था 341.18% इसका वन ईयर का रिटर्न था। वन मंथ का रिटर्न देखेंगे तो वन मंथ का रिटर्न है 23.69% इसका वन मंथ का रिटर्न था। तो स्टॉक आपको वन मंथ में और वन ईयर में अच्छा रिटर्न जो है वो दी है। अब बात करेंगे प्राइस अर्निंग रेशियो का, तो प्राइस अर्निंग रेशियो है माइनस सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव वन इसका प्राइस अर्निंग रेशियो चल रहा है। डिविडेंड दी हुई नहीं है। अब हम लोग बात करेंगे, अब बात करेंगे 52 हाई का, तो 52 हाई है 47.75 पैसा इसका 52 हाई था। और 52 लो देखेंगे तो 9.35 पैसा इसका 52 लो था। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट है इस कंपनी के बारे में, I hope आप समझ पाए होंगे। तो चलिए बात करते हैं कुछ और पॉइंट के बारे में। तो लीजिए, हम लोग अगर renuka sugar के चार्ट में, चार्ट को हम लोग इंडेप्थ समझेंगे उससे पहले आप देखें स्टॉक का कुछ बेसिक पॉइंट। आपको बेसिक पॉइंट कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए बात करते हैं चार्ट में। चार्ट पर कुछ पॉइंट को इंसर्ट करते हैं, उसके बाद हम लोग समझते हैं चार्ट में कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट हो रहे हैं हमारे लिए। तो लीजिए, मैंने आपके लिए कुछ पॉइंट को इंसर्ट किया चार्ट पे। तो हम लोग बात करेंगे 16 मार्च 2020 से। 16 मार्च 2020 को देखेंगे तो स्टॉक मात्र 3 रुपये के आसपास ट्रेड कर रही थी और आज स्टॉक रन कर रही है फोर्टी नाइन रुपीज़ पचास पैसे के आसपास। क्या इतना बड़ा प्रॉफिट निकाल पाना संभव है? हाँ संभव है। कैसे संभव है हम लोग बात करते हैं। मान लीजिए स्टॉक रन कर रही है 10 रुपया, फिर 20 रुपया, फिर 30 रुपया, फिर 40 रुपया, ऐसे करके स्टॉक ट्रेड कर रही है। ठीक है, जब स्टॉक 30 रुपये के आसपास ट्रेड कर रही थी तब आपको लगा कि मुझे ले लेना चाहिए कि, क्योंकि स्टॉक जो है वो भाग ही रही है। आप 35 रुपये के आसपास ट्रेड ले लेते हैं, 35 रुपये के आसपास ट्रेड लेते हैं और स्टॉक वहाँ से भी 10 रुपये ऊपर चल जाती है और आपको लगता है कि 10 रुपये ऊपर गई है और 5 रुपये जाएगा और 10 रुपये जाएगा, ऐसे करते करते आप ट्रेड को जो है वो होल्ड करते चले जाते हैं। लेकिन आपके पास कोई डिसिप्लिन नहीं है, आपके पास कोई प्लानिंग नहीं है, स्टॉक भाग रहा है इसलिए आप ट्रेड लिए हुए हैं और स्टॉक जो है फोर्टी नाइन रुपीज़ या फिर चालीस रुपये का हाई लगाने के बाद स्टॉक वहाँ से घूमना चालू करती है। आपको लगता है यहाँ से घूम जाएगा, अब फिर स्टॉक जो है वहाँ से रिवर्सल दिखाएगा, फिर रिवर्सल दिखाएगा। ऐसा होता नहीं, स्टॉक जो है बीस रुपये के आसपास आ जाता है। आपका लॉस कितना हो रहा है? पंद्रह बीस परसेंट का आपका पोर्टफोलियो में लॉस दिख रहा है। क्या आप इतना बड़ा लॉस ले सकते हैं? आपको फिर डर बना रहेगा कि भगवान कहीं यहाँ से घूम जाओ, फिर यहाँ से घूम जाओ, कहीं घूम जाओ, मिल जाओ, मेरे प्राइस पे आ जाओ, मैं बाहर आ जाऊँगा, मेरे प्राइस पे आ जाओ, मैं बाहर आ जाऊँगा। ऐसे आप करते रहेंगे, लेकिन आपके पास कोई डिसिप्लिन नहीं है, कोई ट्रेड का आइडिया नहीं है। स्टॉक भाग रहा था इसलिए आप ट्रेड ले लिए। ऐसे अगर आप ट्रेड करेंगे तो कितना दिन, ऐसे अगर आप ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा दिन तक आप ट्रेड नहीं कर सकते हैं, आपका जल्दी ही जितना भी पैसा है वो ख़त्म हो जाएगा। आप बहती गंगा में हाथ धोने का मत सोचिए, आपको सोचना है कि स्टॉक कहाँ ट्रेड कर रहा है, क्या मेरा एंट्री पॉइंट होना चाहिए और क्या मेरा स्टॉप लॉस होना चाहिए। इससे होगा क्या कि आपको पता रहेगा कि आपको एंटर कहाँ होना है। मान लीजिए स्टॉक एक रेंज में काम कर रही है, आपको पता है कि ये रेंज रेजिस्टेंस है और ये ब्रेकआउट पॉइंट हो सकता है, आपको यहाँ ट्रेड लेना है और आपका स्टॉप लॉस इसके नीचे लगा हुआ है। आपको पता है कि मेरा स्टॉप लॉस इतना है, मुझे दो हज़ार का ही लॉस होगा अगर स्टॉक यहाँ से घूम जाए तो, ठीक है। आप एंटर हो गए एक राइट पॉइंट पे और आपका स्टॉप लॉस उसके नीचे प्लेस है, आपको पता है कि आपका स्टॉप लॉस दो हज़ार का है और स्टॉक रन करती जा रही है। आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते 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 उसके एक नेक पॉइंट पे चले जाएंगे और स्टॉक मान लीजिए वहाँ से अगर पाँच परसेंट गिरती है तो आपका स्टॉप लॉस हिट, आप उस ट्रेड से बाहर, आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल गया होगा। लेकिन अगर आप एक बहती गंगा में हाथ धोने का कोशिश करेंगे बिना स्टॉप लॉस का, बिना कोई डिसिप्लिन का, तो आप इस, इस, ऐसे ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा दिन तक आप ट्रेड नहीं कर सकते हैं। देखिए, ऐसे अगर आप सोचते हैं कि कोई आपको दिखाता है कि स्टॉक यहाँ से दस गुना हो जाएगा, बीस गुना हो जाएगा, ऐसे अगर आप सोच के ट्रेड करेंगे तो आप ज़्यादा दिन तक नहीं ट्रेड कर सकते, क्योंकि आपके पास कोई डिसिप्लिन नहीं है। आप न्यूज़ पे ट्रेड कर रहे हैं, स्टॉक भाग रहा है इसलिए आप ट्रेड कर रहे हैं, भाग रहा है क्या, क्यों भाग रहा है, कैसे भाग रहा है, मुझे नहीं ट्रेड करना है। स्टॉक जब एक पॉइंट पे आएगा, जब एक सपोर्ट रेंज पे आएगा, वहाँ मुझे ट्रेड करना है, क्योंकि मुझे पता है कि स्टॉक का ये सपोर्ट है। अगर स्टॉक फिर से इस जगह पे आएगी तो मुझे ट्रेड करना है, मुझे स्टॉप लॉस अपना पता है, उस सपोर्ट के नीचे मेरा स्टॉप लॉस रहेगा और आप उस सपोर्ट पे एंटर हो जाएंगे। अगर स्टॉक यहाँ से भागती है तो स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करते करते जो है उस प्रॉफिट को कैप्चर करते चले जाएंगे। ऐसे अगर आप ट्रेड करेंगे तो आप लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न अर्न कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं चार्ट में क्या चल रहा है। आप देख पाएंगे स्टॉक एक रेंज में काम कर रही थी काफ़ी टाइम से, और जो रेंज रजिस्टर बना था वो बना था फोर्टी रुपीज़ का, और फोर्टी सेवन रुपीज़ का जो लेवल था एक बड़ा रजिस्टर की तरह काम कर रहा था, क्योंकि स्टॉक जब भाग रही थी, बड़ा रनअप दिखा रही थी, स्टॉक फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास जो है हाई लगाई थी, वहाँ से स्टॉक गिरी थी और ट्वेंटी टू रुपीज़ के आसपास लो लगाई थी, और वहाँ से स्टॉक एक रेंज में काम करना शुरू की है। और देखेंगे तो स्टॉक आज एक ब्रेकआउट पॉइंट दिखाई है, तो स्टॉक ने एक बहुत बड़े रेंज को ब्रेकआउट की है। तो ऐसे आपको पता चला कि स्टॉक ने एक रेंज को ब्रेकआउट कर दिया है। ऐसे अगर आप अपने स्टॉप लॉस के साथ काम करेंगे तो आपका क्या होगा कि आप एक बड़ा प्रॉफिट निकाल पाएंगे। अगर मान लीजिए स्टॉक यहाँ से घूम जाता है, आपको क्या विश्वास है, क्या गारंटी है कि स्टॉक यहाँ से जो है बीस परसेंट का रिटर्न ही देगी? ऐसा नहीं है। अगर स्टॉक यहाँ से मान लीजिए घूम जाता है तो आपका स्टॉप लॉस जो रहेगा दस पाँच रुपये का, दो हज़ार का, एक हज़ार का, पाँच सौ का, जितना भी स्टॉप लॉस रहेगा वो हिट करेगा और आप इस ट्रेड से बाहर। फिर आप दूसरे स्टॉक में को फिर आप दूसरे स्टॉक खोजेंगे जहाँ पे आपको ट्रेड करना है, जहाँ पे आपको ब्रेकआउट दिख रहा है या फिर कोई एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दिख रहा है कि आपको ट्रेड करना चाहिए। तो ऐसे अगर आप ट्रेड करेंगे तो आप एक बड़ा प्रॉफिट निकाल पाएंगे। लेकिन अगर आप न्यूज़ पे ट्रेड करेंगे कि इसमें बड़ा धमाका होने वाला है, बीस परसेंट का दस गुना बीस गुना हो जाएगा, ऐसे अगर आप ट्रेड करेंगे तो लॉन्ग टर्म तक आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे। तो ये कोई बाइसेल रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशन पर्पज के स्टॉक का फंडामेंटल और स्टॉक का टेक्निकल चार्ट मैं आपको दिखा रहा था कि सब लेवल इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। आपको मेरा एनालिसिस कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह से एनालिसिस वीडियो मिलता रहे। तो अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग।